अलो फ्रेंज कैसे हो आप सब आप सब अच्छे ही होंगे तो आज मैं आपके साथ सेयर करूंगी आलू मटर टमाटर की सबजी तो चलिए जानते हैं सबसे पहले हमें चाहिए उबले हुए आलू ये देखिए मैंने छिलके रख लिया है दो मीडियम साइज कटे हुए टमाट एक कटोरी मटर कुछ हरी धनिया सूखे मसाले में मैं चाहिए धनिया पौडर हल्दी पौडर लाल मिर्च पौडर नमक गरम मसाला मेथी के कुछ दाने कटी हरी मिर्च अधरक लहसुन और प्याज का पेस्ट आलू को हमें छोटे-छोटे टुकडे में कर लेना है ये देख कुछ इस तरीके से और इधर कढ़ाई रख दिया है गरम होने के लिए कढ़ाई गरम हो चुकी है मैंने इसमें तेल डाल दिया है और कुछ मेथी के दाने और प्याज प्याज मैंने लंबे-लंबे में काटा है हरी मिर्च भी मैने इसमें 2-3 डाल दिया है अब हमें इिसे ब्राउन करना है अब मैं इसमें अदरक लहसुन प्याज का पेश्ट डाल दूँगी और थोड़ी देर इसमें मिक्स कर लोंगी बाकि सूख्य मसाले में इसमें डालूँगी हल्दी पॉडर, धनिया पॉडर, लाल मिर्च पॉडर, घरम मसाला सारे मसाले को हमें मिक्स कर लेना है और एक मिनट ऐसे ही भूनना है यह देखिए, अब मैं इसमें कस्मीरी लाल मिर्च डाल दे रही हूँ ताकि इसका कलर अच्छा आए अब मैं इसमें टमाटर एड़ करूँगी और हरा मटर टमाटर और मटर को हमें मसाले में मिक्स कर लेना है और टेस्ट के अनुसार में नमक डाल दूँगी अब मैं इसे मिक्स कर लेती हूँ अब मैं इसे दो मिनट के लिए ढग दूँगी और थोड़े देर ऐसे ही रहने दूँगी फिर मैं इसे चेक कर लेती हूँ बीच बीच में मैं इसे चलाती रहूँगी हमें तब तक इसे चलाना है जब तक की मटर अच्छी तरह से पकना जाए तो यह देखिए मैं फिर से इसे चेक कर रही हूँ यह अच्छी तरह से पक चुकी है अब मैं इसमें आलू एट कर दूँगी आलू को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है मिस करके मैं इसे ढग दूँगी तो उम्मीद करती हूँ आप सबको वीडियो बहुत अच्छा लग रहा है तो प्लीज फ्रेंस मेरे वीडियो को लाइक करिए और जिक हो सके तो ज़्यादा ज़्यादा इसे शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए ताकि मेरा आने वाला वीडियो आप तक पहुंचता रहे मुझे आप सबकी प्यार और सपोर्ट की बहुत ज़्यादा जरूरत है फ्रेंस ये देखिए पक चुकी है अब मैं इसे डो मिनट के लिए ढग दूँगी और फिर से मैं इसे चेक कर रही हूँ और हरा धनिया डाल दूँगी तो उम्मीद करती हूँ आप सबको वीडियो बहुत पसंद आया होगा तो मिलती हूँ आप से नेक्स्ट वीडियो में एक नए रेस्पी के साथ तब तक के लिए बाइब